हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में whistle blower policy को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि whistle blower होते क्या हैं, ये क्या चीज़ है ये। तो इट मीन्स व्हाट कि ब्लोइंग अ विसल और रेज द वॉइस, मतलब विसल को बजाना है ना, सीटी बजा के आप किसी चीज़ के रिगार्डिंग क्या कहते हैं, आप किसी को अवेयर करते हैं कि ये चीज़ गड़बड़ होने वाली है। इसी तरह कि इनको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी बैंक में अगर whistle blower की बात हो रही है, इट मीन्स व्हाट कि वो अपनी वॉइस को रेज कर रहे हैं। और वॉइस को रेज किस लिए कर रहे हैं, अपनी आवाज़ क्यों उठा रहे हैं, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज़ हो रही है जो कि सही नहीं है या जो कि लीगल नहीं है। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो कि सही नहीं है, जो भी चीज़ लीगल नहीं है, उसके अगेंस्ट में आवाज़ उठाना या उसके अगेंस्ट में बोलना क्या कहलाएगा आपका, whistle blower कहलाता है। तो ये क्या है, एक एक्ट है जिसमें हम कुछ इन्फॉर्मेशंस को रिवील करते हैं, सबके सामने लाके रख देते हैं in front of the public, तो हम उसे कहते हैं कि whistle blower. तो बेसिकली whistle blower क्या करते हैं, कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन जो कि गलत हो रहे थे उस सारी चीज़ों की डिटेल्स किसको दे देते हैं, पब्लिक के सामने ओपन कर देते हैं, उस चीज़ के बारे में बता देते हैं, ओपनली सबको बताते हैं। तो जिससे क्या हो जाता है कि कुछ भी गलत हो रहा है वो सबको पता चल जाता है। तो हम क्या कह सकते हैं कि विसल ब्लोइंग को कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि एक ऐसा एक्ट जो क्या करता है, जो इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज़ कर रहा है, राइट। कैसी इन्फॉर्मेशन को, कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर कोई अनएथिकल या कोई इलीगल काम हो रहा है तो उन सारी इन्फॉर्मेशन को वहाँ के एम्प्लॉई या कोई भी स्टेक होल्डर उसको डिस्क्लोज़ करते हैं, उस इन्फॉर्मेशन को बताते हैं। तो इसी एक्ट को, ये सब करने को ही हम क्या कहेंगे कि विसल ब्लोइंग करना। क्लियर है कि मतलब ऑर्गेनाइजेशन में जो कुछ भी गलती है उसको सबके सामने ला के रख देना। और ये ला के रखने वाले कौन हो सकते हैं, कोई भी स्टेक होल्डर या कोई भी एम्प्लॉई। तो इसे हम इन्हें ही, जो लोग ये उठाते हैं आवाज़, उनको हम मिलेंगे whistle blower, और इस पूरे एक्ट को हम कहते हैं विसल ब्लोइंग कहते हैं। तो अगर हम बात करें कि एक मतलब जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट whistle blower चीज़ रही हमारे सामने, वो क्या थी, तो एक हमारा था Panama papers. Panama paper leaks में डिस्क्लोज़ किया गया था कि जो टैक्स इवेजन हो रहा है, ग्लोबल लेवल पे लोग टैक्स चोरी करके चीज़ें सेव कर रहे हैं, तो पनामा पेपर के थ्रू वो चीज़ें डिस्क्लोज़ हुई, तो वो भी whistle blower policy से हुआ। वहीं पे उबर का था, उबर की फाइल्स में, तो वहाँ पे भी जितने भी अनएथिकल प्रैक्टिसेस की जा रही थी उबर के थ्रू, वो चीज़ें वहाँ पे डिस्क्लोज़ की गई whistle blower के थ्रू, कि मतलब ये ग्लोबल लेवल पे एक डोमिनेटिंग पोजीशन को होल्ड करने के लिए उबर वर्क कर रहा था, वो चीज़ वहाँ पे whistle blower के थ्रू डिस्क्लोज़ की गई। तो ये बहुत बड़े इंपॉर्टेंट whistle blower एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने, राइट। अब अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में जो whistle blower protection act framework वो कब हुआ, 2014 में। तो देखिए whistle blower protection बिल जो है वो प्रेजेंट कर दिया गया था 2011 में ही, और वो पास होके लॉ या मतलब एक्ट में कन्वर्ट कब हो गया, 2014 में। तो हमारा ये जो whistle blower protection act 2014 है वो क्या एम्पावर करता है, वो क्या कहता है, ये किस चीज़ की पावर देता है, वो कहता है कि कोई भी पर्सन, एनीबडी, जो कि whistle blower हो कोई भी, वो क्या करे, डिस्क्लोज कर सकता है कोई भी एक्ट ऑफ करप्शन, ऐसी कोई भी चीज़ जो जिसके थ्रू अथॉरिटी का, अथॉरिटी का मिसयूज़ किया जा रहा हो जानबूझ के, है ना, कि मैं इस डोमिनेटिंग पोजीशन पे हूँ तो मैं इसी पोजीशन का फ़ायदा उठा रही हूँ गलत तरीके से, राइट, या कोई क्रिमिनल ऑफेंस किया जा रहा है किसी भी पब्लिक ऑफिशियल के थ्रू, तो वो सब कहाँ आ जाएंगे, उस, उस सब चीज़ के रिगार्डिंग जो भी चीज़ डिस्क्लोज़ की जा रही है वो सब whistle blower कहलाते हैं। तो कोई भी करप्शन, कोई भी मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी, कोई भी ऐसा क्रिमिनल वर्क पब्लिक ऑफिशियल के थ्रू किया जा रहा है, उसके बाद उसको डिस्क्लोज़ करना, और कोई भी डिस्क्लोज़ कर सकता है, तो ये इस चीज़ की पावर कौन दे रहा है, whistle blower protection act 2014 दे रहा है। वहीं पे हमारा जो कंपनीज़ है ना, कंपनीज़ वो कहती है कि एक नोटिस, इस तरह का कोई भी कंप्लेन होता है तो उसकी नोटिस आपको कंपनीज़ को देनी पड़ती है, ठीक है। अब वो नोटिस क्यों देनी पड़ती है कंपनीज़ को, अगर उनके यहाँ कोई भी ऐसे whistle blower की चीज़ हुई तो उसकी नोटिस देनी पड़ती है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग एक्ट है प्रॉपर। तो कंपनीज एक्ट 2013 में और, अ, as well as what securities exchange board of India से भी, इन दोनों के अंदर उनको नोटिस उस कंप्लेंट्स की सर्व करनी पड़ती है, क्योंकि इन दोनों की रूल्स एंड रेगुलेशन यहाँ पे एप्लीकेबल हो जाते हैं, राइट। तो अगर हम कंपनीज एक्ट की बात करते हैं तो as per section 177 of Companies Act 2013 and relevant rules thereon, उसके जितने भी रूल्स बने हैं उसमें क्या कहा गया कि हर एक लिस्टेड कंपनी या कोई भी कंपनी जो कि इस क्लास या इस क्लासेस से बिलोंग करती हो, उनको अपने यहाँ पे क्या करना होगा, विजिल मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा। किसके लिए, उनके डायरेक्टर्स के लिए, उनके एम्प्लॉयज़ के लिए, कि जिससे कोई भी जेन्युइन कंसर्न या कोई ऐसा ग्रीवेंस हो तो वो उसको वहाँ पे रिपोर्ट कर सकें। ऐसा मैकेनिज्म उनको तैयार करना होगा। ऐसा किसने कहा, एज पर सेक्शन 177। तो कंपनीज़ में अब प्रॉपर विजिल मैकेनिज्म का प्रॉपर सेक्टर होना चाहिए, जिससे कि कोई भी डायरेक्टर हो, कोई भी एम्प्लॉय हो तो अपनी प्रॉब्लम्स को या उन्हें कोई चीज़ पता चल रही है तो उसको प्रॉपरली वो रिपोर्ट कर पाएँ। अब हम बात करते हैं कि Objective क्या है whistle blowers के, राइट। तो जब हम Objective की बात करते हैं कि कंपनीज़ की, अ, जो whistle blower की पॉलिसी होती है उसके पीछे क्या Objective होगा, जो भी whistle blower की वो पॉलिसी फ्रेम करेंगे तो क्या Objective के साथ वो पॉलिसीज फ्रेम होनी चाहिए। तो एक तो ये कि प्रॉपर एवेन्यूज़ वो एम्प्लॉयज़ हो या डायरेक्टर हो उसको प्रोवाइड किया जाए कि जिससे वो अपनी आवाज़ उठा सके, वो अपनी प्रॉब्लम्स को बता सके या उसको कुछ पता चला है तो वो सामने रख सके। कोई भी वॉयलेशन ऑफ लॉ हो रहा है या कुछ भी ऐसी, अ, कोई भी ऐसी बिजनेस प्रैक्टिस हो रही है जो क्वेश्चंस, क्वेश्चनेबल है, मीन्स जिस पर डाउट की क्रिएट किया जा सकता है, कि जो कि पूछा जा सकता है कि ये चीज़ ऐसे क्यों है। तो इस तरह की कोई भी बिजनेस प्रैक्टिसेस हो रही हैं या इस तरह का कोई भी चीज़ जिससे क्या हो रहा है, फाइनेंशियल लॉस होगा या कंपनी की, कंपनी की जो रेपुटेशन है वो, अ, हार्मफुल हो, उस पर मतलब बैड इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो ऐसी कोई भी चीज़ अगर हो तो उसके रिगार्डिंग एम्प्लॉयज़, डायरेक्टर्स अपनी बात कह सकें, इस तरह की सुख सुविधाएं, चीज़ें, फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड करना चाहिए, उस तरह से वो कंफर्ट जोन में रहें। तो पॉलिसी इस तरह से फ्रेम करनी चाहिए। सेम इसी तरीके से एक Objective ये भी रखिए कि अगर कोई whistle blower आपके सामने है तो उसको रीअश्योर करिए उसके प्रोटेक्शन के रिगार्डिंग, मतलब कोई किसी भी तरीके से उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, उसको विक्टिमाइज नहीं किया जाएगा कि ये एक विक्टिम है, इसने ही गलती बताई है तो अब इसको इस तरह से ट्रीट किया जाए, तो इस तरह से काम ना किया जाए। अगर कोई विसल ब्लोइंग आपके सामने आए, कोई विसल ब्लोअर है, तो उसको गुड फेथ में देखे कंपनी और उसको प्रॉपर प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाए, राइट। इसके अलावा जो आपकी whistle blower policy है उसका Objective क्या होता है कि जो भी रिपोर्टिंग, इन्वेस्टिगेशन या सेटलमेंट आपकी रेगुलेशन से सेटलमेंट के रिगार्डिंग जो भी आपके रेगुलेशन है ना, वो प्रॉपरली मेंशनड हो, राइट। कि जैसे मीन्स क्या कि अगर कोई whistle blower है तो अब उसको कुछ पता चल गया, कोई ऐसा एक्ट उसके नज़र में है या कोई चीज़ ऐसी है जिसको वो जान रहा है कि गलत हो रही है और उसके बारे में वो रिपोर्ट करना चाह रहा है, तो उसको पता होना कि उसको रिपोर्ट किसको करना है और फिर वो रिपोर्ट कैसे इन्वेस्टिगेट की जाएगी, कहाँ से उसका उस सारी प्रॉब्लम्स का सेटलमेंट होगा। तो इन सब चीज़ के रिगार्डिंग प्रॉपर रेगुलेशंस होने चाहिए जो कंपनीज़ के स्टेक होल्डर्स, एम्प्लॉय सभी को पता हो, राइट। तो इस तरह की आपकी पॉलिसी होनी चाहिए जिससे अगर कुछ ऐसा आए तो वहाँ पे प्रॉपरली उन चीज़ों की रिपोर्ट की जा सके। इसके अलावा डायरेक्ट एसेस होना चाहिए एमडीज़ या चेयरमैन के थ्रू या कोई, या फिर आपकी जो ऑडिट कमेटी के चेयरमैन है उनका, या कोई सीनियर मैनेजमेंट है, डायरेक्टर है, जो कुछ भी इन्वॉल्व है आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, उन पर डायरेक्ट एसेस होना चाहिए कि अगर कोई पर्सन को कुछ गड़बड़ पता चलती है तो वो इन तक पहुँच सके। अगर मान लीजिए कि ऐसी आप एसेसिबिलिटी नहीं रखते हैं और हमें ऐसे ही किसी इंसान से होके गुजरना है जो ऑलरेडी उस उन सारे फ्रॉड में इन्वॉल्व है, तो फिर पॉसिबल नहीं है कि whistle blower सेफ रहेगा। तो इसी वजह से उनके प्रोटेक्शन को ध्यान में रखते हुए ये रखा गया कि भाई एक प्रॉपर एसेस हो, सभी के लिए एसेस हो कि अगर कुछ प्रॉब्लम है तो वो उन तक पहुँच सके और उनको अपनी बात रख सके, राइट। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसी लिस्ट की, मतलब कुछ ऐसी चीज़ों की जिसको हम विसल ब्लोअर्स की कैटेगरीज में रखते हैं। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं, वो ये, ये वो एरिया के एग्जांपल्स हैं जिनके रिगार्डिंग विसल ब्लोअर्स किए जाते हैं, मतलब जिसके रिगार्डिंग लोग रेज करते हैं अपनी वॉइस कि हाँ ये चीज़ गलत हो रही है, या इसके रिगार्डिंग लोगों तक अवेयरनेस जानी चाहिए कि आपके इस कॉलेज में या आपके इस कंपनी में या आपके इस बैंक में ये गड़बड़ी हो रही है, करेक्ट। अब वो चीज़ें क्या क्या हो गई, लाइक इनकरेक्ट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, कोई इनकरेक्ट रिपोर्टिंग की जा रही है, है प्रॉफिट दो लाख का दिखाया, दो सौ करोड़ का प्रॉफिट दिखाया जा रहा है चार सौ करोड़ का, तो इस तरह से कोई भी इनकरेक्ट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो रही है उसके बारे में, कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन किसी दूसरे पार्टी के साथ शेयर की जा रही है और किसी एम्प्लॉय को ये बात पता चल चुकी है तो वो whistle blower बन के इन सब चीज़ों को सेव कर सकता है। किसी प्राइवेसी को ब्रीच किया जा रहा हो, कोई फ्रॉड या फ्रॉडलेंट कोई इस तरह से कोई काम किया जा रहा हो, किसी भी फाइनेंशियल डेटा को मिसरिप्रेजेंट किया जा रहा हो, किसी प्रोजेक्ट की वैल्यूज़ को, किसी प्रोजेक्ट की कॉस्ट को, कहीं भी किसी भी तरीके से फाइनेंशियल डेटा को मिसरिप्रेजेंट किया जा रहा है, या फिर वो ऑर्गेनाइजेशन, वो कंपनी किसी इलीगल एक्टिविटी में, किसी भी तरीके की इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, या करप्शन वहाँ पे हो रहा है।
है ना। प्रोजेक्ट्स वगैरह करप्टेड वे में दिए जा रहे हैं किसी भी क्लाइंट को, बिना मटेरियल देखे, बिना चीज़ देखे हुए, तो इस तरह का कोई करप्शन है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, कंपनी के अंदर ही ट्रेडिंग आपकी हो रही हो, या कॉम्पिटिटिव बिहेवियर है जो वो इलीगल हो रहा हो, मतलब गलत तरीके से आपके कॉम्पिटिटर्स को डील किया जा रहा है या उनको मार्केट से आउट किया जा रहा है, राइट, या फिर कंपनी के एसेट्स को इम्प्रॉपर तरीके से यूज़ किया जा रहा है। अगर इसमें से कुछ भी किया जा रहा है तो आप इसको whistle blower की कैटेगरी में रख सकते हैं, राइट। अब हम बात करते हैं कि प्रोसीजर क्या होता है whistle blower का। तो चार मेन प्रोसीजर आ गए, reporting, investigation, safeguard and disciplinary action. अब ये क्या क्या है, तो सबसे पहली बात आती है रिपोर्टिंग की। तो अगर कोई whistle blower की चीज़ है जो कंडक्ट हो रही है, विसल ब्लोइंग कंडक्ट हो रही है, तो उस केस में पहला स्टेप हमारा क्या होगा कि जिस भी एम्प्लॉई को ऐसा कुछ पता चला कि हाँ कुछ यहाँ गड़बड़ हो रही है इस ऑर्गेनाइजेशन में, तो उसको सबसे पहले अपने सुपीरियर्स को या अपने मैनेजर्स को जाके उसको रिपोर्ट करना पड़ेगा, राइट। या फिर वो डायरेक्टली जो भी डेजिग्नेटेड एग्जीक्यूटिव्स हैं या ऑडिट कमेटी के जो चेयरमैन है या एमडी हैं, उनको जाके वो प्रॉपर तरीके से रिपोर्ट कर सके, है ना। तो सबसे पहली बात कि जिसको समझ में आया, जिसको पता चला, उसको पता हो कि उसको किसको रिपोर्ट करना है। तो एक डेजिग्नेटेड एग्जीक्यूटिव्स और या ऑफिसर्स या ऑडिट कमेटी के मेंबर्स होने चाहिए जिनके पास वो जाके अपनी बात रिपोर्ट करे कि ये गलतियाँ हो रही हैं। नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन क्या कहती है कि एक बार अगर कंप्लेन आ गई कि कुछ भी अनएथिकल प्रैक्टिसेस की जा रही हैं ना, तो जिस भी मैनेजर को, जो भी रिपोर्टिंग मैनेजर था जिसको ये रिपोर्ट की गई है, या कोई भी डेजिग्नेटेड एग्जीक्यूटिव है जिसको ये रिपोर्ट की गई है, उसका काम क्या होता है कि दस दिनों के अंदर उसका पूरा प्लान ऑफ एक्शन वो तैयार कर ले कि जो कुछ भी कहा गया वो किस हद तक सही है और किस हद तक सही नहीं है। मतलब पूरी तरीके से उसको इन्वेस्टिगेट करे, पूरा प्रोसीजर उसका रेडी करें कि जो भी फाइंडिंग्स whistle blower की हैं वो किस हद तक सही हैं, है ना। तो वो पूरी चीज़ जो है यहाँ पे की जाती है कि कहीं कोई गड़बड़ी है क्या, और गड़बड़ी है तो किस लेवल तक है, कहाँ पे कैसे हो रहा है, उस तरीके से इन्वेस्टिगेशन होगी। द नेक्स्ट सेफ गार्ड की बात आती है। सेफ गार्ड क्या कहते हैं कि जो भी विसल ब्लोअर्स हैं आप उनको प्रॉपर तरीके से क्या प्रोवाइड करिए, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करिए। तो उनकी आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट किया जाए, उसके लिए जो भी नेसेसरी स्टेप्स लिए जाने चाहिए ऑर्गेनाइजेशन को, वो ऑर्गेनाइजेशन ले रही हो। और अगर किसी मतलब कोई ऐसी पॉइंट या कोई ऐसी चीज़ है जिसके लिए कोर्ट में जाना है या बाकी कहीं जाना है, तो उस उस वक्त अगर आइडेंटिटी रिवील करनी भी पड़े तो आप वहाँ पे आइडेंटिटी रिवील करिए, पर ये ध्यान रखिए कि वो प्रोटेक्टेड रहे, जिन्होंने वॉइस रेज की है वो प्रोटेक्टेड रहे, right. And the last one is what, disciplinary action. तो एक बार जो कंप्लेंट अनएथिकल प्रैक्टिसेस के रिगार्डिंग हुई है, अगर वो इन्वेस्टिगेशन में जस्टिफाइड हो जाती है, क्लियरली हो जाता है कि हाँ ये गलत है, तो उस केस में जो भी पार्टी है जिन्होंने भी ये गलती करी है उसके अगेंस्ट पनिटिव एक्शन होना चाहिए। मतलब उसके अगेंस्ट पनिशमेंट्स वगैरह जो है या डिसिप्लिनरी एक्शन जो है वो प्रॉपर तरीके से लिया जाना चाहिए। तो ये पूरा प्रोसीजर क्लियर हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा ये विसल ब्लोअर्स हो जाते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.